आइए आज मैं आपको यूपीएससी के एक सवाल का उत्तर बता देता हूं। आज से 10 साल बाद यूपीएससी की परीक्षा में अगर पूछा जाए कि भारत के अंदर इलेक्ट्रिक कार्स का रेवोल्यूशन कौन लेकर आया, तो उसका सही जवाब होगा टाटा। नमस्कार, मेरा नाम मानव है, आप देख रहे हैं टीवी नाइन नेटवर्क और आज हमारे साथ मौजूद है टाटा की पहली born electric SUV Tata Punch. देखिए, आप ये कह सकते हैं कि सबसे पहले तो भैया नेक्सॉन ईवी आई थी, तो मानव भाई आप ये क्यों कह रहे हैं कि पहली born electric SUV Tata Punch? क्योंकि ये बॉर्न इलेक्ट्रिक है। बॉर्न इलेक्ट्रिक का मतलब कि जिसका जन्म एक इलेक्ट्रिक प्लेटफॉर्म के साथ हुआ हो। इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत मेहनत से आपके लिए कंटेंट बनाते हैं। और पहले आपको इंडेक्स बता देते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इस गाड़ी के आर्किटेक्चर के बारे में, यानी कि एक्टी डॉट ईवी के बारे में। उसके बाद हम बात करेंगे इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में। पॉइंट नंबर तीन पर हम आएंगे इसके एक्सटीरियर वॉक राउंड के ऊपर। पॉइंट नंबर चार पर हम आएंगे इसके इंटीरियर रिव्यू के ऊपर और अंत में पॉइंट नंबर पांच जो होगा वो होगा इसका ड्राइव रिव्यू। तो शुरू करते हैं पॉइंट नंबर वन के साथ, जो कि है इसका एक्टी डॉट ईवी यानी कि इसका आर्किटेक्चर। ये तैयार हुई है टाटा के इलेक्ट्रिक प्लेटफॉर्म के ऊपर एक्टी डॉट ईवी और इस आर्किटेक्चर के चार की पिलर्स हैं, टेक्नोलॉजी, परफॉर्मेंस, मॉड्यूलैरिटी और स्पेस एफिशिएंसी। इसके अलावा इस प्लेटफॉर्म की खासियत यह है कि जब इस प्लेटफॉर्म के ऊपर ईवी कार तैयार होती है तो उसकी ग्राउंड क्लियरेंस पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, नाम मात्र का फर्क पड़ता है। ईवी कार्स होती है उनके फ्लोर में बैटरी पैक लगा हुआ होता है, जिसकी वजह से उसकी ग्राउंड क्लियरेंस पे खासा फर्क पड़ता है, लेकिन यहाँ पर वैसा नहीं होता। तो मोटे मोटे तौर पर यह फायदा है एक्टी डॉट ईवी आर्किटेक्चर का, जिसके ऊपर punch ev तैयार हुई है और ये टाटा की पहली गाड़ी है जो इस आर्किटेक्चर पर तैयार हुई है। अब बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर दो के बारे में, यानी कि इस गाड़ी के की स्पेसिफिकेशंस आखिर क्या है। ये गाड़ी दो रेंज ऑप्शंस में आती है, लॉन्ग रेंज और आपको मिड रेंज ऑप्शन में मिल जाती है। एक के अंदर 25 किलोवाट आवर का बैटरी पैक लगाया गया है, दूसरे के अंदर 35 किलोवाट आवर का बैटरी पैक लगाया गया है। क्लेम रेंज के बारे में बात करें तो 25 किलोवाट आवर का जो बैटरी पैक है उसकी क्लेम रेंज टाटा जो कहता है 315 किलोमीटर की है और 35 किलोवाट आवर बैटरी पैक के साथ जाएंगे तो क्लेम रेंज 421 किलोमीटर की है। मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, ये क्लेम रेंज है जो टाटा ने क्लेम करी है, जो उनकी टेस्टिंग के दौरान पाई गई है। दोनों ही बैटरी पैक के साथ अगर आप पावर के बारे में बात करें तो अगर आप 25 किलोवाट आवर के बैटरी पैक के साथ जाएंगे तो वहां पर आपको पावर मिलती है 80 बी एच पी, 114 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। और वहीं पर अगर आप 35 किलोवाट आवर के साथ जाएंगे तो वहां पर आपको 120 बी एच पी और 190 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। लिथियम आयन बैटरी है और एल एफ पी केमिस्ट्री के साथ इसकी बैटरी आती है और मोर और लेस इसके बैटरी पैक को भारत के अंदर तैयार किया गया है, ऐसा टाटा का कहना है। डायमेंशंस के बारे में बात कर लेते हैं। गाड़ी की लंबाई है अड़तीस सौ सत्तावन एम एम, इसकी विड्थ है सत्रह सौ बयालीस एम एम, इसकी ऊंचाई यानी कि हाइट है सोलह सौ तैंतीस एम एम और इस गाड़ी को फाइव स्टार एनकैप रेटिंग है, छह एयरबैग इसके अंदर स्टैंडर्ड है। तो मोटे मोटे तौर पर ये इसके की स्पेसिफिकेशंस हो गए। अब शुरुआत करते हैं इसके वॉक राउंड के साथ। सबसे पहले एक्सटीरियर लुक्स की तरफ चलेंगे।
देखिए, अगर आपने कभी फिल्म देखी हो सीता गीता, राम लखन, जुड़वा, तो आपको पता होगा कि ट्विंस का कॉन्सेप्ट क्या होता है। असल ज़िंदगी में भी ट्विंस होते हैं या फिर हम शक्ल्स होते हैं। हम शक्ल एक फ्लॉप फिल्म थी, एनीवे उसको साइड कर देते हैं। लेकिन अगर आप इसका फ्रंट प्रोफाइल देखेंगे तो आपको इस कॉन्सेप्ट में बिलीव और ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि इसको सामने से देखकर एक नज़र में तो आपको ये लगेगा कि ये नेक्सॉन ईवी खड़ी है, which is a good thing, क्योंकि नेक्सॉन ईवी से एक सेगमेंट ऊपर की गाड़ी है, आप एक सेगमेंट कम का पैसा देकर उसी सेगमेंट में मजे ले रहे हैं। काफी सेगमेंटेशन वाली बात हो गई। लेकिन फ्रंट प्रोफाइल के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी आपको बिल्कुल नेक्सॉन ईवी जैसे कनेक्टेड एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं, जिनके अंदर एनिमेशन मौजूद है। आप गाड़ी को लॉक अनलॉक करेंगे तो वो पूरे के पूरे एक साइकिल सी चलती है उसके अंदर। उसके अलावा जब गाड़ी चार्ज होती है तब भी आप डीआरएल की मदद से पता लग जाता है कि गाड़ी कितनी चार्ज हुई है, which is a very good thing. वैसे आप फोन के ऐप पे भी चेकआउट कर सकते हो, या फिर तो खुद ही जाके देख लेना एक दो घंटे बाद की गाड़ी कितनी चार्ज हुई, मतलब इतनी मेहनत तो कर ही सकते हैं। फ्रंट के बारे में और बात करें तो आगे आपको ग्रिल पूरी तरह से क्लोज मिलती है क्योंकि ये एक ईवी है। उसके बाद जो टाटा का लोगो है वो भी इल्यूमिनेटेड है। फ्रंट में ही आपको इसका चार्जिंग का सॉकेट दिया गया है, चार्जिंग पॉइंट दिया गया है। लेकिन उसके अंदर एक अच्छी और एक ख़राब चीज़ है। एक अच्छी चीज़ ये है कि अंदर भाई बटन से खुलता है, बड़ा ही ऑटोमेटिक वाली फीलिंग आती है। खराब चीज़ ये है कि वो बटन से खुलता है यार, बाहर खड़े होकर आदमी यूँ दबाओ और खोल नहीं, खोल नहीं सकता उसको, मतलब आपको अंदर से ही उसको अनलॉक करना पड़ेगा, अंदर से ही ओपन करना पड़ेगा। उसके बाद नीचे बम्पर वाले पोर्शन पे जाएंगे तो वहाँ पर आपको दिखाई देगा कि काफ़ी हद तक चीज़ों को ओपन किया गया है। वो बैटरी को कूल करने के लिए होता है और मोटर को कूल करने के लिए होता है और एयर इनटेक जो एसी के लिए चाहिए उन सब चीज़ों के लिए काम आता है। साथ में आपको projector LED headlamps, projector fog lamps और बम्पर में भी अगर आप नीचे यहाँ पर साइड में देखेंगे तो यहाँ पर भी फिन्स बनाए हुए हैं और ये ओपन फिन्स हैं जिसके अंदर से हवा पार हो सकती है, जो कि शायद डिस्क ब्रेक को कूल करेंगे और इसको ज़्यादा बेहतर एरोडायनेमिक शेप देंगे। तो मोटे मोटे तौर पर कुछ ऐसा फ्रंट प्रोफाइल है। आपको कैसा लग रहा है ये बात आपको कमेंट करके बतानी है। अब आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाते हैं जो जनरली काफ़ी आपको प्रीमियम ईवीज में मिलती है, लेकिन यही फायदा होता है जब आप एक बॉर्न ईवी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं कि आपको फ्रंक मिल जाता है, यानी कि फ्रंट ट्रंक, फ्रंट में भी स्टोरेज मिलती है हुड के नीचे। आप इसको खोलेंगे जैसे यहाँ पर आप पाँच किलो तक के मैक्सिमम वजन का सामान रख सकते हैं और लीगल ही रख सकते हैं, मतलब जस्ट टू क्लैरिफाई लीगल सामान ही इसके अंदर रखा जाएगा। साइड प्रोफाइल में जब हम आते हैं तो यह आपको पंच आइस वाली ही याद दिलाती है पूरी तरह से। फ्रंट में जैसे कि बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन साइड में ज़्यादा कुछ डिफरेंट नहीं है। फ्रंट में बात करेंगे, सबसे पहले फेंडर के साथ शुरुआत करेंगे। आप यहाँ देखिए फेंडर के नीचे व्हील आर्च है जो, इसके और टायर के बीच में गैप ना बहुत ही ज़्यादा है। ये देखो एक तरीके से ये अच्छी बात भी है कि ज़्यादा गड्ढों वड्ढों में जाएगी तो यहाँ पे सस्पेंशन को ट्रैवल करने का ज़्यादा मौका मिलेगा, टायर ज़्यादा ऊपर तक आ सकते हैं। बट मुझे लगता है कि समहाउ यहाँ पर आपके पास एक ऑप्शन है कि आप एक थोड़ा सा बड़ा टायर लगा सकते हैं अगर आपको रेंज से फ़र्क नहीं पड़ता है तो। ओ आर वी एम्स का जो साइज़ है ना, आपको बाहर से देखने में भी बड़ा लगेगा और अंदर से भी बड़ा लगेगा, लेकिन ये ओ आर वी एम्स ना ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट नहीं करते, ये अच्छी बात है। इसके ऊपर आपको यहाँ पर इंडिकेटर भी मिल जाएंगे। और एक बढ़िया चीज़ जो इस सेगमेंट से एक सेगमेंट ऊपर की चीज़ें हैं, एक सेगमेंट ऊपर का फीचर है, वो ये है कि ओ आर वी एम के नीचे कैमरा लगा हुआ है। एक्चुअली इस गाड़ी के अंदर 360 डिग्री कैमरा है, फ्रंट में भी कैमरा है, साइड में भी कैमरा है, रियर में भी कैमरा है। और ये जो कैमरा है ना, ये ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर की तरह काम करता है। अंदर बैठ के मैं आपको दिखाऊंगा, बहुत ही यूजफुल चीज़ है, बहुत ही बढ़िया चीज़ है।
जो डोर हैंडल्स हैं उनका डिज़ाइन भी आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। यहाँ पर भी एक एरो वाली शेप इसके अंदर निकल कर आई है, जो टाटा की एक डिज़ाइन लैंग्वेज का पार्ट भी रहता है। ऊपर ये जो अगर आप देखोगे इसकी जो पूरी पूरी रूफ लाइन है इसको पियानो ब्लैक फिनिश दी गई है। पियानो ब्लैक कलर का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया गया है। तो मोर और लेस ऐसा ही दिखता है। नीचे एक बड़ी क्लैडिंग है, ये punch में आप पहले से दिखते हुए आ ही रहे हैं इसके अंदर। और इस तरह का इसका साइड प्रोफाइल है। हाँ, पीछे का जो डोर हैंडल है वो यहाँ ऊपर लगाया है इन्होंने। अब बात करते हैं इसके रियर प्रोफाइल के बारे में। पीछे से गाड़ी देखने में आपको punch आइस जैसी ही मोर और लेस लगेगी। ये कॉम्प्लीमेंट करता है ओवरऑल डिजाइनिंग को इसका रियर। ऐसा नहीं है कि आपको रियर छोटा लगेगा फ्रंट बड़ा लगेगा, बट ये ओवरऑल डिजाइन को इसको कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। वो एक स्पोर्टी स्टांस भी दे रहा है। अब बात कर लेते हैं इसके टेल लैंप्स के बारे में। अगर आप टेल लैम्प देखो तो यहाँ पर एक इन्होंने बढ़िया टाटा की जो बैजिंग है वो टेल लैम्प के अंदर एम्बॉस करी हुई है। हाल ही में मैंने B M W five series देखी थी, या बी एम डब्ल्यू आप कोई भी गाड़ी देखो तो यहाँ पर B M W L E D जैसे लिखा होता है, उसी तरह से टाटा डाला है। तो मतलब छोटी छोटी डिटेलिंग है जो इसको प्रीमियम फील देने के लिए बनाई गई है। और इसके बाद मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। आप यहाँ देखना, यहाँ पर आपको एक हल्का सा डेंट दिखाई दे रहा होगा। और इसके साथ ही आज हम एक मिनी क्रैश टेस्ट भी हो गया। बड़े दावे होते हैं कि punch के ऊपर किसी भी गाड़ी का असर नहीं होता, मतलब कि इतनी जल्दी punch की बॉडी दबती नहीं है। तो ये कभी हमने सुबह सुबह शूट से पहले ही गाड़ी धुलवाई थी और जिन भाई साहब ने हमारी गाड़ी धोई वो दूसरी गाड़ी बैक करते हुए उन्होंने इसके अंदर मार दी, मारुति ब्रेजा मारी थी और काफ़ी अच्छी स्पीड में मारी थी। उसके बावजूद आप देखो यहाँ बस हल्का सा डेंट आया है। तो यहाँ पर काबिल तारीफ वाली बात है कि भैया मतलब punch की बॉडी है तो मजबूत, ये बात माननी पड़ेगी। और ये आज हमने प्रैक्टिकली फील करके देख लिया। ऊपर से शुरू करेंगे तो यहाँ पर शार्क फिन एंटीना है, पियानो ब्लैक फिनिश है। इसके नीचे यहाँ पर भी रूफ पे पियानो ब्लैक फिनिश दी गई है। वहाँ पर स्टॉप लैम्प मिल जाता है आपको, डीफॉगर, वाइपर, ये सारी बेसिक चीज़ें यहाँ पर हैं। नीचे बम्पर वाला पार्ट बड़ा है। ये गाड़ी हमने पीछे से काफ़ी बार देखी क्योंकि जो punch आइस है वो ऐसी ही दिखती है, तो इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो इतनी गहराइयों के साथ आपको बूट स्पेस मिलती है और इतने जज्बातों के साथ तीन सौ छियासठ लीटर की बूट स्पेस है। साथ में इसमें आपको एक होम चार्जर मिल जाता है और इसके अलावा और कुछ नहीं है। जैक वगैरह है अंदर, पंक्चर किट मिल जाती है, स्पेयर व्हील आपको इसके अंदर नहीं मिलेगा। तो ये बात हुई punch ev के एक्सटीरियर के बारे में। अब हम बात करेंगे punch ev के इंटीरियर के बारे में और अंदर क्या क्या फीचर्स मौजूद है उनके बारे में। चलिए चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो अब हम आ गए हैं गाड़ी के अंदर, punch ev के अंदर, और ये वो जगह है जहां पर आप सबसे ज़्यादा समय बिताने वाले हैं और जहां पर बैठने के लिए आपने पैसा दिया है, यानी कि ड्राइवर सीट। सबसे पहले मैं ओवरऑल लुक एंड फील की बात करूं, मैं तो क्या बात करूं, कैमरे के पीछे हमारे वीडियो जर्नलिस्ट हैं रमेश शर्मा जी, रमेश जी। तो रमेश जी जब इस गाड़ी में बैठे तो रमेश जी का कहना था कि पाजी यार ये गाड़ी तो बिल्कुल punch लगी नहीं रही है, बहुत प्रीमियम लग रही है, बड़ी अच्छी लग रही है। और ये बिल्कुल उनके जेन्युइन वर्ड्स थे, वो कैमरे के आगे आना नहीं चाहते, नहीं तो मैं उनके मुंह से बुलवा देता। और उनका कहना था कि अंदर बैठे काफ़ी नेक्सॉन वाली फीलिंग आ रही है। आपको नेक्सॉन की फीलिंग आना है, लेकिन आपको हाँ जो punch आइस है ना वो फीलिंग नहीं आने वाली, क्योंकि अंदर वाकई में आपको एक प्रीमियम फील जो है वो दिया है टाटा ने। आप इसके डैशबोर्ड की तरफ यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर ये एरो वाली जो डिजाइनिंग है वो सब करी हुई है, और इधर जो है ये हल्की सी एक वुडन फिनिश देने की कोशिश करी है, थोड़ा रफ फिनिश किया है। प्लास्टिक थोड़ा सा हार्ड है, बट ठीक है, जिस प्राइस ब्रैकेट में काम हो रहा है वहाँ पर हम ज़्यादा प्लास्टिक को लेकर शिकायत कर नहीं सकते हैं, क्योंकि इससे ऊपर के सेगमेंट में भी गाड़ियों में भी ब्रांड्स ने इतना या इससे भी ख़राब प्लास्टिक लगाया हुआ है। और इसके अलावा बात करें एसी वेंट्स के साइड में जो पूरी पूरी बीडिंग लगाई हुई है, ये गन मेटल फिनिश में लगाई हुई है, जो कि इसको ज़्यादा अच्छी और प्रीमियम फील दे रही है। एक चीज़ जो मुझे थोड़ी सी खटक रही है वो ये है कि देखो जो सीट है ना, बकेट सीट है, सीट कंफर्टेबल है, कोई बात नहीं, लेकिन सीट को चौड़ा करने के चक्कर में ना इधर स्पेस बहुत कम हो गया है। तो जब आप सीट बेल्ट लगाते हैं, आपने ये सीट बेल्ट ली, ये सीट बेल्ट लगाई, तो सीट बेल्ट का एक्सेस ईजी नहीं है। अगर आप यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा क्लोज पे हम दिखाएंगे आपको कि मैं एक बारी में इसके सीट बेल्ट के ये बकल तक नहीं पहुँच पाऊंगा, विच इज़ वेरी डिफिकल्ट. ये एक बात कहने को छोटी हो सकती है, लेकिन सीट बेल्ट एक इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उसका एक्सेस सबसे आसान होना चाहिए। आपने सीट चौड़ी कर दी, लेकिन जो सीट बेल्ट को लगाने का एक्सेस है ना, उसको घटा दिया है, क्योंकि यहाँ आपने बीच में आर्मरेस्ट भी दे दिया है। मैं वैसे तो ऐसा कुछ खास मैं पतला भी नहीं हूँ, लेकिन अगर कोई इंसान मेरे से थोड़ा सा भी हेल्दी होगा ना, वो यहाँ पे सीट बेल्ट लगाने में उसको बहुत स्ट्रगल होगा। ये एक बहुत छोटा और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि टाटा को ध्यान रखना पड़ेगा आगे आने वाली गाड़ी के अंदर कि भैया यहाँ का एक्सेस ईजी किया जाए। ठीक है, ये बात हो गई। वेंटिलेटेड सीट्स हैं इस सेगमेंट में, टॉप ऑफ द लाइन में मिलेगी, लेकिन इस सेगमेंट में मिलेगी। अभी आप देखो यहाँ पर आपको पता ही नहीं लगेगा ये किस ब्रांड की गाड़ी है, क्योंकि कोई लोगो ही नहीं है। लेकिन टाटा ने यहाँ एक नई कलाकारी करी है, ये एक पूरी स्क्रीन लगाई हुई है और जैसे ही मैं गाड़ी को ऑन करूंगा यहाँ पर टाटा का लोगो इल्यूमिनेट होगा। अब आप टाटा की कोई भी नई गाड़ी खरीदेंगे तो इस तरह से लोगो इल्यूमिनेट होकर आएगा। बड़ा स्मार्ट लगता है, बहुत ही यूनिक लगता है और ये दुनिया में पहली ऐसी कंपनी है जिसने इस तरह का लोगो तैयार किया है कि भैया अंदर आता है। और हाँ, ऐसा नहीं है कि बीच में यहाँ पर लोगो जो है डिजिटल आ रहा है तो एयरबैग में कोई इशू होएगा। एयरबैग्स इसी के अंदर है और निकलते भी हैं। और ये जो स्क्रीन है ना, मान लीजिए खुदा ना खास्ता अगर ये एयरबैग इसमें से निकलते हैं तो ये स्क्रीन आपको नुकसान नहीं पहुंचाती है। ये बात टाटा ने बहुत क्लियरली बताई थी। इसके अलावा आप यहाँ पे देखो तो आपको सारे स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल जाते हैं। शुरुआत करेंगे दाहिनी तरफ से, यहाँ पर आपको क्रूज कंट्रोल मिल रहा है सेट वगैरह करने के लिए। स्विचेस का जो फील है वो बहुत प्रीमियम है, ये सारा इल्यूमिनेटेड पार्ट है और ये जैसे अप डाउन करने वाला बटन है, इसको एक स्टील फिनिश दी गई है, ये भी बहुत सुंदर लगता है और यहाँ से आप व्यू वगैरह कर सकते हैं। इन सबको मैं दिखाऊंगा कि इससे क्या क्या होता है, क्या क्या नहीं होता। मेरे बाईं तरफ अगर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको इंफोटेनमेंट कंट्रोल्स मिलते हैं, यानी कि वॉल्यूम अप डाउन करने का बटन, फ़ोन उठाना, फ़ोन काटना, वॉइस कमांड वगैरह, ये सब चीज़ें। हॉर्न यहाँ पर दिया गया है, ये ऐसा हॉर्न है और डिसेंट साउंड है, ठीक है। स्टीयरिंग व्हील जो है उसका साइज़ काफ़ी अच्छा है, छोटा सा स्टीयरिंग व्हील है, कंफर्टेबल है, लेदराइट रैप्ड स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर है, डी शेप का स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर टाटा ने दिया है। और जब ये चलाते वक्त इसके अंदर एक थोड़ी सी दिक्कत है, वो मैं आपको चलाते वक्त बताऊंगा। इसके अलावा इससे थोड़ा सा आप नीचे आओ, यहाँ पर आओ, ये पेडल शिफ्टर्स हैं, लेकिन ये पेडल शिफ्टर किस काम आते हैं? जैसे अब उन लोग ऑटोमेटिक गाड़ी चलाते हैं, डीसीटी ट्रांसमिशन चलाते हैं, सीवीटी चलाते हैं, तो उसके अंदर पेडल शिफ्टर क्या करते हैं कि गियर्स को मैनुअली अप डाउन करने में मदद करते हैं। लेकिन ये जो पेडल शिफ्टर्स हैं ये बेसिकली रीजन के लिए दिए गए हैं। अब आ गए हैं हम इसकी इंफोटेनमेंट स्क्रीन के ऊपर। 10.2 इंच की ही इंफोटेनमेंट स्क्रीन है और ये मतलब फीचरों से भरी हुई है। मतलब इसके ऊपर अलग से दो घंटे का वीडियो बनाया जा सकता है, इतनी, इतना कुछ है स्क्रीन के अंदर। सबसे पहले तो इसका यूज़र इंटरफेस मैं आपको दिखाऊं, अच्छा है, सिंपल है, आपको काफ़ी चीज़ें होम स्क्रीन पे मिल जाती है, आप अपने हिसाब से विजेट्स वगैरह ऐड जो है वो कर सकते हो। अब इसके अंदर जैसे मैं जाऊँगा तो अपना सोर्स सेलेक्ट कर सकता हूँ, यहाँ से एयर कंडीशनिंग को भी हैंडल कर सकते हैं हम, यहाँ से अपने फ़ोन की कनेक्टिविटी दे सकते हैं। और जो टॉप एंड मॉडल आता है, टॉप एंड वेरिएंट है, उसके अंदर आपको एयर प्योरीफायर मिलता है। और एक ही चीज़ है आके डॉट ई वी, एक्चुअली इसके लिए आपको टाटा जी कनेक्ट ऐप चाहिए होती है, वो इसके अंदर फिलहाल हमने डालनी रखी, मेरे पास उसका पासवर्ड यूज़र आईडी वगैरह नहीं था, बट मैं आपको बता देता हूँ। और हमने ये नेक्सॉन ईवी के अंदर टेस्ट किया हुआ है। इसके अंदर बेसिकली आप गेम खेल सकते हो, आप अमेज़न प्राइम पे वीडियो देख सकते हो, आप यूट्यूब देख सकते हो, आप बहुत सारी ओ टी टी ऐप्स चला सकते हो। मोटे मोटे तौर पे लगभग सत्रह ऐप्स हैं जो इसके अंदर आप रन कर सकते हो। लेकिन जो अमेज़न प्राइम पे मूवी देखना है, नेटफ्लिक्स में मूवी देखना है, यूट्यूब पे वीडियो देखना है, वो तब होता है जब आपकी गाड़ी चार्ज हो रही होती है। इमेज व्यूअर होता है, इसके अंदर आप यूएसबी कनेक्ट करके अपनी फोटोज़ वगैरह देख सकते हैं। मूड लाइट है, हल्की फुल्की नीली लाइटें लगाई गई हैं, मूड लाइट चेंज नहीं होती है, खाली नीले रंग की लाइट है। इसके अलावा phone, quick setting, setting, share my location, basically आप अपनी गाड़ी की लोकेशन शेयर कर सकते हैं अपने परिजनों को, ताकि in case of any emergency आपके पास मदद आ सके। इसके बाद साउंड डेमो है, चार स्पीकर्स, दो ट्विटर आते हैं और ये उसका डेमो। तो साउंड क्वालिटी डिसेंट है, 360 डिग्री कैमरा है, कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है, आप यहाँ पर देखिए। और इसको मैं अगर देखूँ तो ये देखो, आप जहाँ पे भी टच करोगे वहाँ का आ जाएगा। थ्री डी में जाएंगे हम तो थ्री डी भी पूरा का पूरा इमेज दिखाता है ये। और यही सेम कैमरा क्वालिटी लगभग इसी के आसपास ही कैमरा क्वालिटी, और ये थ्री डी वाला फीचर ना आपको सफारी हैरियर जैसी गाड़ियों में मिलता है और टाटा ने पंच में भी दे दिया। तो इसके अंदर चारों तरफ कैमरे हैं। अब जब इंडिकेटर ऑन किया था तो वो दिखा देता हूँ मैं आपको। जैसे आप लेफ्ट इंडिकेटर मारेंगे लेफ्ट व्यू दिखाएगा, राइट इंडिकेटर मारेंगे राइट व्यू दिखाएगा, क्योंकि दोनों ओ आर वी एम्स के नीचे कैमरा लगा हुआ है, तो वो चीज़ आपको इसके अंदर मिल जाती है। उससे नीचे आ जाइए, ये एक पूरा पोर्शन बनाया हुआ है जो समहाउ मुझे मतलब प्रिंसिपली ठीक नहीं लगता। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि टाटा की कोई गलती है या कुछ भी है, बट समहाउ मुझे प्रिंसिपली ये प्रॉब्लम आती है कि जो आप पूरे एच कंट्रोल देते हो ना, इसको आप कैपेसिटिव टच में क्यों देते हो भाई? देखो ड्राइविंग के दौरान ना ये टच वाला सिस्टम होता है ना, थोड़ा सा तो यार परेशानी वाला होता है। और यहाँ पर हज़ार्ड लैम्प भी इन्होंने टच में दे दिया। तो और नीचे आप आते हैं तो यहाँ पर आपको एक यूएसबी पोर्ट मिलता है, जिससे कि आप अंदर फोटोज़ वगैरह, मतलब कोई पेन ड्राइव लगा के फोटोज़ वगैरह भी देख सकते हो, और साथ में फ़ोन भी चार्ज हो जाएगा। और यहाँ पर आपको पाँच वोल्ट तीन एम्पियर का एक सी टाइप चार्जिंग पोर्ट मिलता है और बारह वोल्ट का एक सॉकेट मिलता है। इन सब के बावजूद भी यहाँ पर एक वायरलेस चार्जिंग पैड लगाया गया है, जिस, जो कि बहुत बेहतर तरीके से काम कर रहा है। इससे थोड़ा और पीछे आएंगे तो यहाँ पर ये आपको टिपिकल टाटा डायल मिलता है। आप इस डायल से इसके अलग अलग ड्राइव मोड्स पे जाएंगे, पार्किंग, रिवर्स, न्यूट्रल ड्राइव पे जाएंगे। क्रोम फिनिश है यहाँ पर और ये अच्छी ग्रिप बनाने के लिए दानेदार इसको बना दिया है। यहाँ पर इसके बगल में इसको क्लिक करेंगे जैसे अपन लोग तो ये आ जाएगा sport.
Sport drive mode activated.
Madam बोली, दोबारा बोल के दिखाओ।
City drive mode activated.
Sport drive mode activated.
ठीक है, तो sport drive mode, city drive mode और ये है
Economy drive mode activated.
Economy drive mode activated. ये सब चीज़ें आपको इसके अंदर मिलती है, तीन ड्राइव मोड मिलते हैं। इसके अलावा ऑटो डिमिंग I R V Ms है इसके अंदर, top of the line variant में आप जाएंगे, थोड़ा ऊपर आएंगे तो यहाँ पर आपको ये कैबिन लाइट्स मिल जाती हैं। लाइट का लाइट भी अच्छी है, मतलब कोई ऐसी कमी नहीं है। और ये बिल्कुल ऐसे एयरक्राफ्ट वाली फील सी थोड़ी दी हुई है, थोड़ा सा कन्वेंशनल फील दिया हुआ है। यहाँ एस ओ एस का बटन है, यहाँ से भी आप मदद मांग सकते हो। इसके ऊपर आप आओगे, यहाँ पर सनरूफ मिल जाती है और डिसेंट साइज़ है, अच्छा है। कभी अगर आप अच्छी वादियों में जाएँ तो इसमें आनंद ले सकते हैं सनरूफ का। छोटी सनरूफ है, बढ़िया है, इसमें से बाहर मत निकलना कभी भी, ये क्योंकि खतरनाक होता है, बच्चे सुखाया मत करो इसके अंदर। तो ये एक सनरूफ भी आजकल मैंडेटरी हो गया है। तो it is like जैसे शादी के बाद माथे पे सिंदूर लगाते हैं, गाड़ी के ऊपर सनरूफ लगाते हैं। ग्लव बॉक्स भी देख लो, ग्लव बॉक्स के अंदर भी अच्छी खासी जगह है, एयर कूल्ड ग्लव बॉक्स है, ये यहाँ से एयर कूल्ड हो जाएगा। इधर भी एक स्पेस क्रिएट की गई है और इसमें भी जगह है, तो काफ़ी अच्छी जगह है ग्लव बॉक्स में। इसके अलावा अब ये है कि भाई अपने सेगमेंट से ऊपर की जो बातें टाटा ने कर दी हैं punch ev के अंदर, और इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक और ऑटो होल्ड का फीचर इसके अंदर डाल दिया गया है। फिर मैं बता रहा हूँ, ये सेगमेंट से ऊपर वाली चीज़ें हैं, लेकिन टाटा ने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया है। पैसा भी सेगमेंट से ऊपर वाला ले लेते हैं जब आप टॉप ऑफ द लाइन में जाते हैं, क्योंकि ये गाड़ी शुरू हो जाती है दस लाख निन्यानवे हज़ार से और तकरीबन साढ़े पंद्रह लाख रुपए तक जाती है। तो यानी कि अगर आप साढ़े पंद्रह लाख रुपये का वेरिएंट खरीदेंगे तो आपको ये सब चीज़ें मिलेंगी। वो जो कि जाके ऑन रोड लगभग साढ़े सोलह लाख रुपये के आसपास बैठेगा, तो पैसा तो कुल मिला के उतना हो गया, बट स्टिल इस कैटेगरी गाड़ी के अंदर ये फीचर देना बड़ी बात है अपने आप में। यहाँ पर दो कप होल्डर्स हैं, साइज़ ठीक ठाक साइज, डिसेंट साइज़ है। इसके अलावा यहाँ आर्म रेस्ट आपको मिलता है और आर्म रेस्ट के नीचे भी स्टोरेज यहाँ पर मिल जाती है, ठीक ठाक सी डिसेंट स्टोरेज इसके अंदर भी है। इसके अलावा अगर आप इसका पूरा सेंटर कंसोल देखेंगे ना, इसको पियानो ब्लैक फिनिश दी गई है जो कि बहुत प्रीमियम लगती है। बट पियानो ब्लैक फिनिश के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि यार यहाँ पे स्क्रैचेस आने के बहुत चांसेस होते हैं। ये बात मैंने पहले भी कई बारी बोली है, बट अच्छी भी यही लगती है, प्रॉब्लम ये है तो इसकी मेंटेनेंस थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। तो आप माइक्रोफाइबर क्लॉथ से ही इसकी सफाई करिएगा, नहीं तो जो छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स हैं ना वो उसके ऊपर स्क्रैच मार देंगे और दो तीन साल के अंदर ये जगह ना तो आपको वो शाइन जो है वो शाइन आपके लिए मिस होनी शुरू हो जाएगी। इसके अंदर आपको हाइट एडजस्टेबल सीट मिल जाती है, ऐसे आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं और इस तरह से सब कुछ मैनुअल है ऑब्वियसली। मतलब इस सेगमेंट में भी क्या इलेक्ट्रॉनिक लोगे क्या, मतलब क्या चाह रहे हो, punch बीस लाख रुपए की हो जाए। और यहाँ से आप सीट को आगे पीछे कर सकते हो और बाकी यहाँ रिक्लाइन भी कर सकते हो। तो सिक्स एडजस्टेबल सीट्स हैं बट मैनुअल है। डोर के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। डोर आप देखोगे तो डोर के अंदर ही ना थोड़ा हार्ड प्लास्टिक है, यहाँ पे हल्का फुल्का फैब्रिक डाल देते तो माशाल्लाह मज़ा आ जाता जनाब। तो यहाँ पर चैप्टर खत्म होता है फ्रंट रो का। अब चलते हैं सेकंड रो में और वहाँ पर क्या कहानी लिखी है, किन शब्दों से कहानी लिखी है टाटा ने, उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए मेरे बैठने से पहले ही आपको ये फ्रेम में देख के अंदाज़ा एक लग गया होगा कि पीछे वाली सीट पर मेरे लिए थोड़ी तंगी होने वाली है। हाँ जी, जगह की तंगी यहाँ पर आपको महसूस होती है, अंदर बैठते ही महसूस हो रही है। इस सीट को मैंने अपनी ड्राइविंग हाइट के हिसाब से एडजस्ट किया हुआ है। ड्राइविंग हाइट नहीं मतलब अपनी ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से एडजस्ट किया है। मेरी हाइट पाँच फीट नौ इंच है, जो कि एक एवरेज इंडियन की हाइट होती है। कोई बहुत ज़्यादा लंबा भी नहीं है। I am not that tall dark and handsome guy, But still I am a fairly good guy, thank you so much for मैंने अपनी खुद की तारीफ करी। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जब मैं बैठता हूँ ना तो मतलब मेरे साइज़ के दो लोगों को बैठने में अगर वो आगे बैठ गया तो पीछे बैठने में तकलीफ होगी। नी रूम लगभग ख़त्म हो चुका है। यहाँ पर भी आप देखो तो नी रूम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। मतलब मैं इतना सा रिक्लाइन करूँगा और मैं पूरा सीट में फंस गया। नी रूम लेग रूम बिल्कुल ना बराबर हो जाता है जब मैं सीट को पाँच फीट नौ इंच के हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर देता हूँ। ये हालात तब हैं जबकि पीछे ये स्कूप कट किया है टाटा ने। अगर ये स्कूप कट नहीं होता, मान लीजिए स्ट्रेट आ रखा होता, तो बिल्कुल नी रूम खत्म हो जाता, मतलब मेरे लिए बैठने की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती। और ये कम स्पेस की वजह से ना अब मेरे लिए गाड़ी से उतरना भी बड़ा मुश्किल है। आप ये देखिए, ये मैंने गाड़ी का दरवाज़ा खोला, हालांकि गाड़ी का दरवाज़ा ऑलमोस्ट 90 डिग्री पे खुल रहा है, जो कि बड़ी अच्छी बात है, लेकिन यहाँ से उतरना आप देखो कितना डिफिकल्ट है। अब मैं यहाँ से उतरना चाहूँ तो मुझे यूँ घूम के उतरना पड़ेगा और बैठने में भी इस तरह की तकलीफ आ जाएगी। अब बात कर लेते हैं हेडरेस्ट के बारे में। तो हेडरेस्ट की पोजीशन ठीक है, उसकी प्रॉब्लम नहीं है। अगर मैं यहाँ पर हेडरूम के बारे में बात करूँ तो ये चार उंगलियों जितना हेडरूम है वो चलो वो भी कोई बात नहीं, मैनेजेबल होता है एक बारी को, इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। और उसके अलावा शोल्डर सपोर्ट वगैरह अच्छा है, उसकी प्रॉब्लम नहीं है। थाई सपोर्ट भी रियर रूम में, सेकंड रूम में अच्छा थाई सपोर्ट है। थाई सपोर्ट की भी शिकायत आपको वहाँ पे नहीं आएगी। प्रॉब्लम जो आ रही है वो यहाँ पर नी रूम लेग रूम के अंदर जो मैं महसूस कर पा रहा हूँ वो आ रही है। और पीछे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि पीछे भी चार्जिंग पोर्ट या चार्जिंग सॉकेट दिया जाता, बट यहाँ पर तो कोई चार्जिंग पोर्ट चार्जिंग सॉकेट मुझे नज़र नहीं आ रहा है। इसके अलावा अगर कहीं हो चार्जिंग सॉकेट जहाँ छुपा रखा हो कि किसी को पता न लगे तो बात अलग है, भैया ऐसा काम यूँ करना कि छुपाना पड़े। तो यहाँ पर आपको फ्लैट बेड मिलता है, यानी कि अगर आप मान के चलो कि आपकी एक फैमिली है चार लोगों की, जिसमें दो एडल्ट हैं और दो बच्चे हैं, तो आप आराम से इस गाड़ी में सफ़र कर पाओगे। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हो कि चार एडल्ट हैं इसके अंदर, तो वहाँ पर आपको थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। तो ये बात हुई सेकंड रो के बारे में। अब चलते हैं इसके ड्राइव पर और देखते हैं आखिर चलाने में कितना मज़ा आता है punch ev को। जिस परफॉर्मेंस की बात टाटा मोटर्स कर रहा है, क्या वो परफॉर्मेंस ये गाड़ी निकाल पाएगी या फिर नहीं निकाल पाएगी मित्रों, है ना। Let's check it out. तो चलिए शुरू करते हैं tata punch ev का ड्राइव इंप्रेशन कि आखिर गाड़ी चलाने में कैसे है। चलाने से पहले आप अंदर बैठे, अगर पता नहीं आपको नॉइज़ एक आ रही है कि नहीं आ रही, बट मुझे एक नॉइज़ आ रही है और ये नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा आती है क्योंकि शायद ये बैटरी का कूलर वूलर चलता है कुछ, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है, या फिर एसी की आवाज़ है ये इतनी, तो वो एक बिट एक पार्ट है छोटा सा जो कि नॉइज़ी हो जाता है। अब वो शायद वो बंद हो गया कूलर, तो अब उतनी नॉइज़ नहीं आ रही है। सो इको मोड में आपको वो वाला पंच इधर the typical EV पंच महसूस नहीं होगा। ये लॉन्ग रेंज वाली है tata punch ev, तो इसके अंदर जो है 35 किलो वाट आवर का बैटरी पैक आता है जो कि 190 एन एम का टॉर्क देता है, 120 बी एच पी की पावर देता है, और उस हिसाब से मतलब इको में डिसेंट है। देखो चलाने में मज़ा आ रहा है, नो डाउट, मैं इसको आपको डिनाई नहीं करूँगा। अब एक बार ही इसको दोबारा रोकते हैं और अब एक बार इसको दोबारा से लॉन्च करेंगे हम सिटी मोड पे। ठीक है जी, आओ जी सिटी मोड करेंगे अब इसको। पंच में मतलब आपको सिटी और इको मोड दोनों में ना बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो मतलब मेरी सलाह तो ये रहेगी कि फिर आप इको मोड में चलाओ, आपको रेंज भी अच्छी मिलेगी, बेटर रेंज मिलेगी, उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं आता। अभी जैसे ही मैंने इसको स्टार्ट किया तो मतलब वो जो जी फोर्स फील होना चाहिए वो जी फोर्स फील नहीं हुआ जो जनरली ईवीज के अंदर फील होता है। अब मैं एक काम करता हूँ, अब इसको अपन कर देते हैं स्पोर्ट मोड पे फटाक से, और इसको रोका हमने और इसको करा स्पोर्ट मोड पे। अब देखते हैं कि
Sport drive mode activated.
Thank you दीदी, अब देखते हैं कि कितना ज़्यादा पंच इसके अंदर आता है पंच में। ये देखो, हाँ यहाँ पर माहौल बनता है। अब गाड़ी ने पकड़ी है तगड़ी रफ्तार, और ये देखो ये 103 पर आ गई यार, मतलब इतना क्विकली 100 टच कर जाती है अगर आप स्पोर्ट मोड पे आते हैं तो। रेंज के बारे में बात करते हैं, 421 किलोमीटर लॉन्ग रेंज की जो है वो क्लेम्ड रेंज है, और साढ़े तीन सौ किलोमीटर के आसपास जो है वो आपको जो इसकी प्राइम वर्जन है, जो मिड रेंज वाली है, उसकी रेंज आती है। तो अगर आप 421 किलोमीटर की क्लेम्ड रेंज है ना, तो इसके अंदर से आप मोटा मोटा सवा सौ माइनस कर दो तो 300 किलोमीटर के आसपास की आपके पास रेंज आएगी, प्रैक्टिकल रेंज जो मैं बात कर रहा हूँ वो आपके पास आ जाएगी। दूसरी चीज़ के बारे में बात करते हैं स्टीयरिंग और हैंडल हैंडलिंग के बारे में। स्टीयरिंग ये देखो, बॉडी रोल बॉडी रोल के तो ऐसी कोई शिकायत इसके अंदर जैसे ज़्यादा मेरे को लग नहीं रही है। अगर मैं इसको वैसे भी चला रहा हूँ सिटी वगैरह में तो इसको थोड़ा सा, हाँ स्टीयरिंग में कंट्रोल अच्छा है, स्टीयरिंग में वो हल्का सा हार्ड लग रहा है, थोड़ा सा सॉफ्ट होता तो और ज़्यादा मज़ा आता। अब बात करते हैं रीजन के साथ। अभी लेवल थ्री रीजन पे है गाड़ी, तो ये मैंने जैसे फुट पेडल छोड़ा है, एक्सीलेटर पेडल छोड़ा है, ये ब्रेकिंग ले रही है। आप देखो कितनी स्ट्रॉन्ग ब्रेकिंग है, और ये मज़ा भी है क्योंकि इससे आपको सिंगल पेडल ड्राइविंग का मज़ा मिलता है। कसम से बता रहा हूँ, मैंने इसको लेवल थ्री रीजन पे काफ़ी देर चलाया। आप ये लगा लो मैंने दस किलोमीटर चलाया और मेरी रेंज में हार्डली दो से तीन किलोमीटर का फ़र्क आया because of battery regen level three. तो इसकी ब्रेकिंग टेस्ट करते हैं zero to eighty and then zero. अभी गाड़ी ज़ीरो पर है, मैं इसको लॉन्च करता हूँ गाड़ी को स्पोर्ट मोड पे।
Sport drive mode activated.
तो ये है ब्रेकिंग की एफिशिएंसी, और 80 से ज़ीरो आने में शायद दो से तीन सेकंड का ही वक्त लगा होगा, मुझे नहीं लगता कि उससे ज़्यादा वक्त हमें लगा होगा। तो इसकी thank you so much.
Economy drive mode activated.
तो ये बात होगी ब्रेकिंग, हैंडलिंग और इसके एक्सेलरेशन पावर वगैरह के बारे में, सस्पेंशन वगैरह के बारे में भी बात कर लेते हैं। सस्पेंशन अभी तक कंफर्टेबल लग रहे हैं, अब थोड़ा सा इसको हम कच्चे से में उतार के देख लेते हैं। तो ये मैंने एक मतलब ग्रेवल फील्ड है उसके ऊपर लिया गाड़ी को, और ये देखो सस्पेंशन बहुत अच्छे हैं, बहुत बढ़िया, लाजवाब, कमाल, मज़ा आ गया, कोई इसके अंदर कंप्लेंट नहीं है। एक चीज़ जो मुझे कमी लगी, जो मैं शायद पीछे वाले रिव्यू में नहीं बता, मतलब एज इन जब हम सेकंड रो कर रहे थे तब मैंने नहीं बोला, अब मैं बोल देता हूँ, इसके सेकंड रो में ना एसी वेंट नहीं है, वो चीज़ मिसिंग है। आई थिंक वो होना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है आज की डेट में गर्मी में। तो कुल मिला के यहाँ पर हमारा जो ड्राइव रिव्यू है मोटे मोटे तौर पर ख़त्म हो गया था। और अगर आप भी एक punch ev खरीदना चाह रहे हो या फिर आप एक अफोर्डेबल इलेक्ट्रिक एसयूवी की तलाश कर रहे हो, है ना, विद टन्स ऑफ फीचर्स, तो आई थिंक कि अभी आपके पास यही ऑप्शन है और यही सही वक्त है, खरीदना चाहें आप खरीद सकते हैं। प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं। ग्यारह लाख रुपए लगभग से प्राइसिंग इसकी शुरू हो जाती है। दुनिया भर के ट्रिम्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे और लगभग साढ़े पंद्रह लाख के आसपास इसका जो टॉप एंड मॉडल है वो आता है। ये पूरी लिस्ट हमने आपके लिए लगा दी है और आप इसके अंदर देख सकते हैं। इसके अंदर दोनों ऑप्शन है आपके पास, लॉन्ग रेंज के लिए भी और मिड रेंज के लिए भी, दोनों ऑप्शंस में आप आके देख सकते हैं। बाकी इससे रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है punch ev से या फिर ईवी से रिलेटेड कोई सवाल है, क्या ईवीज खरीदनी चाहिए आज की डेट में या नहीं खरीदनी चाहिए, आपका क्या एक्सपीरियंस है आप कमेंट करके बताना। आप अगर एक ईवी ओनर हैं तो कमेंट करके बताइएगा। और इतने मेहनत से पसीने के अंदर भीग के आपके भाई ने वीडियो बनाया है तो इसके लिए एक सब्सक्राइब का बटन दबा दो, कोई मेहनत नहीं लगती उसके अंदर। सब्सक्राइब का बटन दबा दो, फटाफट से दबा दो और वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करें, अपना प्यार दें और कुछ गिले शिकवे हों तो वो भी कमेंट करें, हम उसको मिटाने की कोशिश करेंगे, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपके लिए। और आपके लिए बहुत अमेजिंग कंटेंट हम अभी आने वाले टाइम में लेकर आने वाले हैं, आपको मज़ा आएगा। मेरा नाम मानव है, जब भी गाड़ी चलाएं सीट बेल्ट ज़रूर लगाएं और tata punch ev की अपनी राय कमेंट सेक्शन में आके रखें। एक अच्छे मानव बने, जय हिंद कहें।